साथियों, अभी एक साथी ने सवाल पूछा वीडियो के कमेंट में, और आप भी पूछ सकते हैं, किसी का कोई सवाल है तो उस पर भी मैं वीडियो बनाता हूँ कि सर लोगों की नजरों में कैसे आया जाए, क्या कोई ऐसा तरीका जिससे हम लोगों की नजरों में आ सकते हैं, लोग हमें देख पाएं या हम लोगों को दिख पाएं या हमारी एक छवि बन पाए, हम लोगों को अपने साथ कनेक्ट कर पाएं, लोगों को दिखने लग जाएं। <laughs> मैंने पहले भी कहा है और बार-बार मैं राजनीति में ये बात बोलता हूं, उगते सूरज को कभी कोई छुपा नहीं सकता साहब। है, सूरज निकलता है तो किसी को बोलता थोड़ी कि भाई उठ जाओ सवेरा हो गया, दिख जाता है, दिख ही जाएगा। कितने दिन बादल भी कितने दिन रोक लेंगे, एक दिन, दो दिन, एक हफ्ता, दो हफ्ता, नहीं रोक पाएंगे। उगते सूरज को कोई नहीं रोक सकता साहब, वो उगेगा ही, और उगेगा तो पता चल जाएगा, रात है और दिन है फर्क पता चलता है, चाहे भले बादल भी हो। तो उगता सूरज बनो ना, क्या क्या जरूरत पड़ी किसी को दिखाने की कि मैं लोगों की निगाहों में आ जाऊं। आप काम करेंगे तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि आप लोगों की निगाहों में ना आए। तो निगाहों में कैसे आना है, इसके लिए कैसे काम करना है, ये तो नहीं बताऊंगा, लेकिन क्या-क्या काम करेंगे जिससे आप ऑटोमेटिकली निगाहों में आ जाएं। मतलब दो अलग चीजें ना, एक तो काम इसलिए करना क्योंकि निगाहों में आ जाए, और एक काम ऐसे करना ऑटोमेटिकली निगाहों में आ जाए। तो मैं बता देता हूँ कौन कौन से काम करते हैं तो आप निगाहों में आए बिना रह ही नहीं पाते। खासकर से जो पार्टी के लोग हैं उनकी निगाहों में, जो राजनीतिक रूप से मैच्योर है उनकी निगाहों में, वो लोग जो उस मुद्दे या उन चीजों से कनेक्टेड हैं उनकी नजरों में। सबसे पहली चीज तो यही है, कोई ऐसा मुद्दा, कोई ऐसा टॉपिक, कोई ऐसी विचारधारा, कोई ऐसा काम जिससे लोग पीड़ित हैं। अगर कोई पीड़ित है, कोई परेशानी में है, कोई दिक्कत में है, और आप मसीहा बनकर, आप उसकी समस्या के समाधान देने वाले बनकर, आप उसकी आवाज उठाने वाले बनकर उसके लिए काम कर रहे होंगे, ये हो ही नहीं सकता कि उन्हें दिखेगा नहीं। कुछ समय लग सकता है, पहले दिन आपके मन में विचार आया मैं इस ग्रुप के लिए, इस सब ग्रुप के लिए, इस कैटेगरी के लिए, इस तरह के लोगों के लिए, इस विचारधारा के लिए, इन मुद्दों के लिए काम करना चाहता हूं, तो पहले दिन तो जनता को नहीं पता चलेगा ना। लेकिन जब आप उनके बीच जाने शुरू कर देंगे, मान लीजिए आप स्वास्थ्य के क्षेत्र में काम करना चाहते हैं, आप स्वच्छता के क्षेत्र में काम करना चाहते हैं, आप शिक्षा के क्षेत्र में काम करना चाहते हैं, आप युवाओं के लिए काम करना चाहते हैं, महिलाओं के लिए काम करना चाहते हैं, आप व्यापारियों के लिए काम करना चाहते हैं, उस कैटेगरी के लोगों के बीच में जैसे ही जाएंगे, पहले दिन दूसरे दिन लोग लगे ठीक है आ गया, फॉर्मेलिटी कर रहा है, फिर नहीं आएगा। दोबारा भी आप चले जाते हैं, तीसरी बार भी चले जाते हैं, चौथी बार भी। अच्छा, आप लगातार काम कर रहे हैं, निरंतर निरंतर आप जा रहे हैं फील्ड में, लोगों की समस्याएं सुन रहे हैं, समाधान कर रहे हैं, डाउट क्लियर कर रहे हैं, कितने दिन कितने दिन तक इग्नोर कर देंगे? पहली बार हो सकता है आपको देख करके लोग इग्नोर कर दें, ध्यान ना दें आपके काम पर, लेकिन जब आप लगातार काम कर रहे होंगे, लगातार लोगों की समस्याओं का समाधान कर रहे होंगे, लगातार दिख रहे होंगे, इग्नोर कर पाना मुश्किल होगा, लगभग असंभव होगा। ये दिख जाओगे अपने आप। और उद्देश्य दिखाना नहीं है, उद्देश्य काम करना है। दूसरा, जब आप औरों से अलग हटकर काम करते हैं, राजनीति में या किसी भी फील्ड में सफलता का जो गुरु मंत्र है, जो सबसे श्योर शॉट फॉर्मूला है, वो क्या है? अलग ढंग से काम करना।
जाति धर्म की राजनीति सभी कर रहे हैं, आप भी उसी में लग जाएँगे तो क्या फ़र्क रह जाएगा आप में और उनमें? जहाँ पर जाति धर्म की राजनीति हो रही है, भेदभाव की राजनीति हो रही है, वहाँ आप सबको साथ लेकर के राजनीति करिए। जहाँ पर मुद्दों विहीन राजनीति हो रही है, मुद्दों पर बात ही नहीं हो रही है, वहाँ मुद्दों पर बात करिए। जहाँ पर समस्याओं पर बात नहीं हो रही है, वहाँ समस्याओं पर बात करिए। जहाँ पर केवल समस्याओं पर बात हो रही है, कोई समाधान पर बात नहीं कर रहा, वहाँ समाधान पर बात करिए। औरों से अलग हटकर, अलग दिखना, अलग काम करना, अलग ढंग से काम करना, भले काम वही करिए, आप भी युवाओं को जागरूक करिए, वो लोग भी युवाओं को जागरूक कर रहे हैं, आप उनकी समस्याओं को सुनकर सिर्फ़ रुक नहीं रहे हैं। बाकी लोग समस्याएँ सुनी चले जाते हैं, सरकार में आएँगे, जीत जाएँगे तो समाधान करेंगे। आप जितना अपने स्तर पर बन पाया कर दिया। और ज्यादातर बहुत सारे युवा ऐसे हैं जिनकी कुछ समस्याएँ तो ऐसी हैं जो तुरंत आप हल कर सकते हैं, उन्हें अवेयरनेस ही नहीं है, नौकरियाँ कहाँ निकलती हैं, फॉर्म कहाँ पर आते हैं, कैसे जानकारी मिलेगी, आपने वो जानकारी मुहैया करा दी। उन्हें गाइडेंस नहीं है तो कोई ऐसा व्यक्ति जिसको गाइडेंस है जो काउंसलिंग कर सकता है स्टूडेंट की करियर काउंसलिंग या उनके पर्सनल इश्यूज से रिलेटेड काउंसलिंग, आपने वो काउंसलर अपॉइंट कर दिया और वो उनकी मदद कर रहा है। है क्षेत्र में कई लोग हो सकते हैं जिनको लीगल नॉलेज नहीं है, व्यापारियों को कोई दिक्कत हो सकती है जीएसटी से संबंधित, लॉ से संबंधित, इंप्लीमेंटेशन से संबंधित, उनको आपने फ्री में सर्विस प्रोवाइड करवानी शुरू कर दी। खुद दें या आपके बिहाफ पर कोई दे, फर्क नहीं पड़ता। आप उनकी समस्याओं का समाधान कर रहे हैं तो लोगों को लगेगा कि हाँ ये व्यक्ति सिर्फ समस्याओं पर बात नहीं करता है, ये केवल राजनेता नहीं है, आया बोला और चला गया, ये समस्याओं के साथ साथ समाधानों पर भी बात करता है और फिर अपने प्रयासों को भी बताता है। तो इससे इससे क्या होता है, आप बहुत जल्दी लोगों की नजरों में आते हैं कि ये औरों से अलग तरह की राजनीति कर रहा है। और देखिए भारत की राजनीति में जब जब जिस भी राजनेता ने अलग राजनीति की या अलग तरह की राजनीति करने का प्रयास किया, जनता ने एक मौका जरूर दिया, क्योंकि जनता की एक नब्ज है, बता रहा हूं, और नए राजनेताओं को बड़ी काम आने वाली है। क्या नब्ज है? जनता नए नेताओं को एक मौका जरूर देना चाहती है, बशर्ते कि वो जीतने की रेस में आ जाए या इस काबिल हो कि हाँ जीत सकता है। मेहनत आपको करनी पड़ेगी, इस लायक दिखाना पड़ेगा उनको कि आप जीत सकते हैं, तो जनता मौका दे देती है। जनता वोट वेस्ट नहीं करती है, वोट काटने वाले को नहीं देती है, लेकिन नया व्यक्ति ऐसा हो जो लगे कि हाँ बदलाव ला सकता है, परिवर्तन ला सकता है, जनता साथ जुड़ जाती है। और हर बार हुआ, जब जब राजनीतिक परिवर्तन हुए तब तब देखिएगा, चाहे राज्य स्तर पर हो या राष्ट्रीय स्तर पर, जनता ने तय किया इस नए को मौका दिया जाए। जनता हमेशा नया विकल्प ढूंढ रही होती है, क्योंकि पुराने राजनेताओं से, पुराने ढर्रे की राजनीति से जनता जल्दी ऊब जाती है, तो ऐसे लोग जल्दी निगाहों में आ जाते हैं। एक और चीज, कोई ऐसा मुद्दा, कोई ऐसा सॉलिड मुद्दा चुनना जिस मुद्दे पर लोग काम नहीं कर रहे हैं, लेकिन मुद्दा है, महत्वपूर्ण मुद्दा है। क्योंकि जो लोग भी मुद्दों के आधार पर राजनीति करते हैं, वैसे तो मुद्दों के आधार पर राजनीति करना बड़ा रिस्क होता है। क्यों? क्योंकि अगर मुद्दा समाप्त हुआ तो आपकी राजनीति समाप्त हो जाती है। लेकिन फिर भी कोई मुद्दा ऐसा उठाना जिसको समाप्त करना इतना आसान ना हो, या आपके आधार पर, आपके तरीके पर अगर सामने वाला काम कर रहा है तो शायद वो हल कर पाए, वरना वो अपना दिमाग लगाता रहे कैसे समस्या का समाधान होगा और तब तक आप जनता के बीच में अपनी पकड़ बनाने में तैयार हो जाए, पकड़ बनाने के लिए में बना पाए, इस लायक बन जाए, इस काबिल बन जाए कि आपकी पकड़ जनता के बीच में अच्छी हो जाए। और वो हो सकती है मुद्दे के आधार पर, मुद्दे के आधार पर भी आप जल्दी से लोगों की निगाहों में आ जाते हैं। लेकिन इन सब का, चाहे मुद्दे के आधार पर राजनीति करें, चाहे आप अलग ढंग की राजनीति करें, चाहे आप वर्तमान राजनेताओं से या वर्तमान पार्टियों में जो आपके लोग हैं उनके साथ मिलकर राजनीति करें, अलग हटकर राजनीति करें, सेवा की राजनीति करें, समस्याओं के समाधानों की राजनीति करें, आपका उद्देश्य केवल और केवल लोगों की मदद करना, लोगों के जीवन को आसान बनाना, लोगों की समस्याओं को कम करना, समस्याओं को बढ़ने से रोकना और जितना हो सके लोगों के जीवन को आसान बनाना होना चाहिए। उद्देश्य लोगों की निगाह में आना नहीं होना चाहिए। अगर ये उद्देश्य होगा और इस उद्देश्य को लेकर काम करेंगे तो आहिस्ता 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 आप लोगों की निगाहों में भी आ जाएँगे और लोगों के दिलों पर भी राज कर लेंगे। वो राजनेता जिन्होंने अपने आप को जननायक बनाया, जमीन से उठे और उनके पास ना पैसा था, ना टीम थी, ना लोग थे, ना संसाधन थे, जनता ने सर माथे बिठा लिया, जनता ने पैसा भी दे दिया, जनता ने वोट भी दे दिया, जनता उनकी टीम में भी जुड़ गई, उनका पूरा सब कुछ सारी जिम्मेदारी बिठाई और उन्हें अपना जननायक, अपना एक ऐसा नेता, एक ऐसा मसीहा बना लिया जो जनता के दिलों पर राज करता था। उनका हर काम हमेशा जनता की निगाह में रहता था और उन्होंने कभी कभी कोई काम सिर्फ इसलिए नहीं किया कि वो जनता की निगाह में रहे। उनका उद्देश्य था कि जो लोग मेरे साथ जुड़े, जो लोग मुझ पर भरोसा करते हैं, मैं उनके किसी काम आ जाऊं।